नमस्कार स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे खास सेग्मेंट स्टॉप मजनुगिरी में और हम सब डिलाइव न्यूज की मुहिम स्टॉप मजनुगिरी के साथ वही के वही है और वो सभी सावसी उफ्तियां भी हमारे साथ स्टुडियों में लगातार बनी हुई है ब्रेक से पहले हमने जाना कि किन समस्याओं से लड़कियों को दोचार होना पड़ता है और किस तरह से मजनुगिरी को जड़ से खत्म किया जा सकता है मन्चलू का खात्मा किया जा सकता है और क्या सलूशन्स मजनुगिरी के हमारे सामने निकल कर आते हैं लड़कियां क्या सोचती है कि किस तरह से किस वे में हमें आगे प्रोसीड करना चाहिए इस मजनुगिरी के खात्मे के लिए सबसे पहले आप हमें बताईए एक ता कि क्या मानते हैं आप कि मजनुगिरी को खत्म करने के लिए क्या एक पहला मूब जो है सभी लड़कियों को उठाना होगा और किस तरह से लड़कों को सबक सिखाया जा सकते मेरा ऐसा मानना है कि मैं यह नहीं बोलूंगी कि हर लड़के को इक अपनी अपनी भंधास भी समझना चाही है या या माहा इस समाझना चाही है लेकिन वह एक एंटेटेंवेंट पीस भी नहीं यह जिसके आते झाते खिलते ह।ब जाए आज-पास के लोग क्या सोचेंगे और या फिर उस लड़की की एमेज क्या क्योंकि अल्रडी वो लड़का तो स्पोईल करने का सोच ही चुखा है तो आपको भी बिलकुल मारने से मेरे हिसाब से मानना तो ऐसा है कि मारने एक मिनिट भी नहीं सोचना चाहिए तो कई ना कई कोई प्रूफ नहीं होता है मजनुगिरी अगर आपके साथ हुई है अगर अब छेड़ खानी हुई है तो किसी प्रूफ के सबूत के ना होने के वज़य से भी इन मामलों को उतना संग्यान में नहीं लिया जाता है जी बिल्कुछ तो क्या मानते हैं आपकी किस तरह जिम्मेदारों को इसकी सुद लेने चाहिए जनरली होता है कि एक लड़की अपने आप में भी मेंटली इता डिस्टर्ब फील करती वो सोचती उसकी इमेज पे ये लगेगा कि इसके साथ इव टीजिं होगे और ये इतना बड़ा इशू क्रियेट करें जिसके साथ एक महिला को ही हमेशा गलत समझा जाता है क्योंकि हमारी कंट्री एक मेल डॉमिनेटिंग सोसाइटी है जिम्मेदारों के पैस भी कभी जाते हैं तो वो कहते है रहे ऐसा होता रहता है ये करेंगे समाज में बाते फैलेंगी हमारी ही बदनामी होगी वो तो अलरड़ी बदनाम है ये कहकर टाल दिया जाता है तो आगेस जिम्मेदार ये लोगों को ये जिम्मेदारी लेनी चाहिए कि अगर उनके घर की बेटियों को या कहीं की भी बेटियों को लड़कियों को अगर को छेड रहा है और क्या नहीं क्योंकि लड़के बहुत फाइदा उठाते हैं मेसेज़ेज में सेक्शुल अब्यूस करके भेज़ते हैं और क्या नहीं भेज़ते क्योंकि वो फेस टू फेस होते नहीं बहुत सारी चीजों का फाइदा उठाते हैं सब्सकार दिये जाते हैं हमारे परिवार में हमें वो बाते सिखाई जाती हैं कि हम मर्यादाओं में रहें संस्कृति को अपनाएं और हमारी हिंदुस्तान की संस्कृति ऐसी जो की अनेकता में एकता का भी रंग कहीना कहीं दिखाती है मुस्ती जो ट्रेडिशिंस और कल्चर वो उन्हीं को बताया जाते हैं कि उनको किस तरह से रहना चाहिए को लडको को नहीं बताता कि भाई तुम देखो मुस्ती हो सकता है ठीक ही थे तुम्हारी बहने है तुम्हारी आदे लेकि theoretically को बंदा चिड़केगा है आपकर अपके घर की हो हम क्यों वेट कर रहे हैं कि जब तक हमारे घर की बच्ची के साथ आसा नहीं होता तब तक हम और किसी के लिए एक्षिन लेंगे ही तो मुझे लगता है अवेरनेस होनी चाहिए और जहां तक बाते हैं लड़कियों की सुन में कॉंफिडेंस तो बिल्कुल होना ही चाहिए कि अगर वह आपको छेड़के जा तो आपमें इतना कॉंफिडेंस के आप इसको स्टेर करके बोलो कि इक बार करके बतातू बिल्कुल संस्कार और संस्कृति के बारे में आप लोग क्या मानते हैं कुल्चर के बारे मेरा ऐसा मानना है कि लोग अपनी कंट्री को या अपने आ लेवल है उसको भी काफी डवलब करना चाहिए अगर यहां पर लड़की कोई चोटे कपडे पहन के निकल रही है तो भईया उसको छेड़ना ही चाहिए लेकिन अगर आपको लड़की आप मतलब उसको आप गलत ना लेते हो अगर आप विदेशी वेस्टन कल्चर को एक्स को भी थोड़ी ना बच्ची हुई है तो जिनी अगता की प्लॉट से इसका कोई रलेशन है लड़कों कि तो आपके मात बुर्खा में अगर लड़किया जाती तो उनके साथ भी इव टीजिंग होती है हम कहते ना कि हम अंगल कर तक पॉच गले किन हमारी सोच अभी भी वह होती है वह जनरली लड़कों को ही सिखाया जाता कि तुम कोई घर में आये तो उसके पैर चूने है इज़त से बात करनी यह आगे सब लड़कों को सिखाना शुरू करना चाहिए कि मान मर्यादा में रहने की बारी आप लोगों के लिए आप क्या मानती है आपने बहुत सार जिसे अपनाती जा लेगा आपको क्या मानते है लोग इंडिपेंदेंस के वा नेशन का चीजे बढ़ी बद्लिंग वो मेंशा से एक वीकर सेक्षिन माना जाते हो साइटी का शुरू से एक चाहे को मेरी नादादी हो नानी हो या मेरी खुदी मां हो या मैं हुद हूँ घर जाए तक बाहर नहीं रहना है या जीन नहीं पहनो या वो सारी जीने करो हम रखो पे वो इस तारी क्या नहीं लगाते हैं यह बल्कुल कहीं इस पूरी मसले का सॉलुशन ढूंडे इस पूरी समस्या का समाधान ढूंडे उससे पहले ज़रा Ground Zero क्या कहता है Ground Reality क्या कहती है रियालिटी चेक में क्या कुछ निकल कर आता है, क्या वाकई में कॉलेज परिसर हमारे सुरक्षित नहीं हैं, या हमारे हिंदुस्तान में जब लड़कियां जब छात्राएं, अब कक्षाओं में पढ़ाई के लिए जाती हैं, संस्कारों को सीखने के लिए जाती हैं, आगे आज समाज के ऐसी मानतिक बीमारी हो चुके है, जलके चलते लड़कियां हर रोज चपेट में आते हैं, लड़कियां सहन करते हैं, बरदाश करते हैं, लेकिन कब तक आखर लड़कियां बरदाश करेंगी, कभीन कभी आवास उठानी पड़ेगी, बोलना पड़ेगा, क्या आपको यह तीजिंग क्यों होती हैं, क्या इसके खास कारण है, तब कुछ जानेगे, आज युगाह से बाप करेंगे यह तीजिंग को लेकर जानेगे, क्यों होती इजिंग कैसे रोकी जाएगी इजिंगे? ऐसा होता है कि गर्स को तो बिल्कुल पसंद नहीं आता है यह चीज़ जब स्चार्ट होता है वो बहुत अच्छा गाम कर रहे हैं सब करके उनके लिए शौक रहता है लेकिन गर्ल्स को बहुत बुरा लगता है यह अच्छी बात नहीं रहती है कि आप गर्ल्स को रास्ते पर चल के कुछ भी कर रहे हो अजीब से हरकते कर रहे हो तो यही रहता है कि किसी भी परसन को आप करते हो तो अच्छा नहीं लगता है और आजकल कुछ जादा ही यह बंढने लगा है और इस वज़े से प्रफ्रम ही हो जाती है कि लड़कियों के जो पैरेंस उनको घर से बाहर नहीं निकल निया जाता है आड़ बजे के बाद या रात को क्योंकि यह सब चीज रात में बहु कोई किसी लड़की को चेड़ता है तो उसका मतलब लड़की को यह नहीं लगना चाहिए कि यार मतलब उसने मुझे चेड़ दिया एक चल्म में जो गलती है वो तो एक लड़की के ना तो गल शुड़ नौट भी शेमफूल फॉर देट उसको आवाज उठानी चाहिए दहान वगरा अगर इसकी जगह तुमारी सिस्टर होती छोटी तुमारी बेटी वगरा होती तो क्या तुमारे भी यही रियक्शन होते उस टाइम पर उस यह सोच लो तुमारी सोच अपने आप सुदर जागे और लड़के सब ऐसे सुदर जाए आज के टाइम में जो कि निकलती तो माता पिता को चिनता हो जाती कि क्या हमारी लड़की सुरक्षित आएगी तो इस चीच पर लड़कों को पाचक की यूथ को सोचना हो가ा वाब कि क्या करना हुए अगर यूथ ये चीज नहीं सोचेगा तो फिर क्या होगा ये देश किस तरफ जाएगा हमारे अगर पुराना इतिहास उठा है तो ओरत मतलब लड़की को देवी का रूप माना जाता है लेकिन आज के समय में उसे देवी की नजर से नहीं देखा जा रहा तो अब हमें सोचना होता होगा कि हमारे संसकार जारे है या हमें लड़कियों को किस नजर से देखना है इसमलणतर यूइघ हो यहां पर हमने ग्राउंड रियालिटी कुछ जानने की कोशिश की, साक्षी आपका क्या अनुभव है, किस तरह से इव टीजिंग की समस्या को खत्म किया जा सकता है, यह से मिनिमाइस किया जा सकता है, क्या सुल्यूशन सिस्टम की तरफ से भी आने चाहिए, और वो कानून ज अगर हम देखें, तो 80% अगर हम देखें, तो कहीना कहीं वो सहमी हुई होती है, नरम दिल होती है, आवाज नहीं उठा पाती है, लेकिन हम देखें कि 20% अगर होती है, वो बेबाक होती है, और अपनी बातों को उन मनचलों के सामने रख पाती है, लेकिन वो जो 80% गर्ल्स है वो ही कही ना कही जादा मन्चलो का शिकार बनती है और लड़कियां कही ना कही अपने घर की इज़त का आईना होती है इस वज़े से भी कही ना कही वो सहम जाती है और अपने घर की इज़त के लिए वो सब कुछ mentally जो है इसका सेहन करती रहती है तो कहीं न कहीं मतलब घरवालों को अपनी लड़कियों पर विश्वास जताना होगा और एक ऐसी आबो हवा में एक ऐसे environment में लड़कियों को रखना होगा कि लड़कियां जो है हर तरह की बात अपने मादा-पिता साज़ा कर सके दिन चर्या में दिन भर लड़की के साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो सब जाकर वो अपनी मा के साथ अपने पापा के साथ शेयर कर सके ताकि अगर कुछ भी गलत उनके साथ हो रहा है होने वाला है तो उसे पहले ही रोका जा सके कहीं न कहीं मनोवेग्ञानिक असर भी जो है यूवती के जीवन में उसकी जिन्दगी पर पड़ता है जब वो अगर किसी छेडशार की घटना से उस रूबरू होती है वो कहीं कही न कहीं मंचलो का शिकार होती है या उसे उस सारवजनिक जगाह पर कहीं कहीं शर्म के मारे उ वो क्या कहना चाहेंगी उनकी नजर में आकर समाधान है क्या और ये टीजिंग की समस्या के पीछे संस्कार और संस्कृति का कितना असर है क्या पाश्चाति संस्क्रति भी इसके लिए दोशी वो मानती है उनका क्या कहना है इस तरह से इक बड़ा मामला है कि अक्सर जो हो जब पुब्लिक पेसिस पर जब लड़किया निकलती है उनके साथ इस तरह की जो है वो चीजें वर्टित होती है हम लोग चीदे लगाता चर्चा कर रहे हैं और जिस तरह से यूतियों न आप पूरी तरह से करने के लिए किस तरह करने जाना चाहिए और खासकर क्या वाकई में जो वस्तिन कल्चर है वो कहीं कहीं इन चीजों का आगे बढ़ावा दे रहा है क्या माती है देखिए सबसे पहले तो हमें इस चीज का पता करना जरूरी है कि यह जो इप टीजिंग म में मुस्त आप देखेंगे रिसर्च कारेंगे तब यही पाएंगे कि मजणुकी वी को उस ऐसा एंटर्टेंमेंट पॉपस के लिए अंजाम दिया जाता है तो मैं सिभ इस इंगेन बॉईज और कोई भी बॉईज इन चीजों को अंजाम देथा है जो कुछ आज एक यूज बॉबस नहीं बॉबस नहीं परता है जो क्या ढूट आपने सोच को तुम हिती बाडी नहीं सकते है एक वह एक्साहिं इसम्ने इससा क्रेटिव करो तो मैं आपकी बहलाई हो और सामने बहले के बहलाई हो तो यह सीधर तौर पर लड़कों का कहना है कि यह सीधर तौर पर लड़कों का कहना है कि यह मनुरणजन का साधन है entertainment के लिए लड़के इस तरह की जो है वो चीजों का अंजाम देते हैं के यह सीधर बादा अगे चीजों को आगे बढ़ावा दें western culture क्या गाओं की लड़के किसी ने छेरा नहीं कभी गाओं की लड़कें जुट ही पह compact कहुंकि भार्तिय पहनावा है, सुच शारी क्या महाँ की लडक्य कभी किसी नहीं छgnた hope जाल तर को भी करें के हुते हैं तो कहां से गुत्टर को लड़के भी जिन्स पैंनते हैं क्युम कुि वो खुट्टे पजामे में निकले Constantin हम उनको जीन्स पहने में देखे नहीं छेड़ते हैं, हमारे मन में तो कभी कुछ नहीं आता है, उनके मन में आता है क्योंकि उनके सोच खराब है तो सब कुछ मिलाग कर आखरी में यहीं पता चलता है कि हमारा एदुकेशन सिस्टम मापाप की परवरिश और हमारे लोगों की सोच बस यहीं है कारण और इसको यदि बदला जा सके तो कुछ हो सकता है वर्ना तो अब देख ही रहे हूं तो वाकाई में जिस तरह से लड़कों के कहना है कि कहने का वैस्टम कल्चर तो अपनी जगे सही है लेकिन जब तक सोच नहीं बतले जब तक इस तरह की चीज़े जो है उन पर कहीने कहीं लगाम नहीं लगेगी तो कहीने कहीं जो बात पूरी तरह से निकल कर आ रही है कि य बिल्कुल वाकई में यहां पर यह मानसिक्ता का प्रश्ण चिन है यह कहा जाए सीधे तोर पर सोच का पैमाना कुछ ऐसा हो चला है जो की इव टीजिंग की समस्या को लगातार बढ़ाता जा रहा है शायद यही वज़ा है कि आज की नौजवान पीडी भी इस गलत रहा को शायद अपना फैशन स्टेट्मिंट मानने लगी है और आज के दौर के नए नौजवान या युवा कहा जाए वो मनचलो की शुरेणी में आकर खड़े हो गए बैराल आगे बढ़े उससे पहले ज़रा एक बार फिर ग्राउंड रियालिटी चेक कर लेते हैं कि आखिर किस टाइब न्यूज की टीम हाजर है अपनी मोहिम को लेकर जी हां स्टॉप मजनुगिरी में आज हम आ गये हैं ओल्ड जीडी सी कॉलेज के बाहर जहां पर बहुत सारी लड़कियां पढ़ने लिखने आती हैं कॉलेज में पढ़ाई करने आती हैं और उन सभी तमाम लड़कि को कई सारे मजनुओं का शिकार होना पड़ता है जी हां कई सारे मनचले यहां आकर लड़कियों के साथ छेडशाड और बत्तमीजी को अंजाम देते हैं चली चलते हैं बात करते हैं कुछ लड़कियों से और उनसे जानेगे कि किस तरह की सितियों से उन्हें गुजरना मैं ऐसा होता है कई लड़कियों का तो कॉलेज शुट जाता है जिन लोगों के पैरेंस चीज को नहीं सेन कर पाते हैं और पैरेंस उल्टा यह हमको समझाते हैं कि बेटा कुछ भी हो पलेट के किसी को जवाब नहीं देना एड्मोस्फियर आजकल का ऐसा चल रहा है कि आप कभी अखेले हो तो लड़का आपके साथ कोई भी हरकत कर सकता है हमें नहीं नहीं नामों से संभोधित किया जाता है इंपक्त कुछ भी अब्जेक्शन पब्लिक भी इशु किसी भी चीज को नहीं उठाती है क्योंकि वह लोग प्रूस्ते नहीं है कल से इसको बोला हमारी कि पर कोई बात नहीं आजाए तो कोई भी किसी के प्रस्नल इश्यूस में खुद इंवाल्व नहीं होना साता है और बहुत सारी दिक्कते आती है नहीं नहीं नामों से इने छेडा जाता है जो की बहुत ही हमारी जो सोसाइटी है उसे शर्मसार कर देने वाली बात है यह है कि घटनाव से आप सभी को गुजरना पड़ता है मेरा नाम कंचन होचाने है और मैं जिडिसी कॉलेज में पड़ते हूं फाइनल एर की छात्रा हूं हम अभी थोड़े दिम पहले कलेक्टर आपीस जो कि एक सरकारी दफ्तर है हम महाँ पर गय थे लेकिन महां के सफाई कर समचारी हमें बार-बार देखकर कमेंट पास कर रहे थे लेकिन दो बार हमने सोचा कि चलो जाने दीजिए ये लोग जो भी बोले हमें ध्यान नहीं देना है लेकिन फिर उन्होंने इतनी जोड से कुछ बोला हम लोग वापस मोण के उनके पास गये फिर उन्हें उस चीज क लडकिया जो निकलती हैं sono一個 वहाँ के जो रेएवासी विजल पूर के वह बच्चो को परिषान करते हैं लडकियों को साइकिल से दख़्ा देते हैं उनके कपड़े फार दे हैं इस तरीके के हड़ता हमें पूर दूसरा का लेज के बाहर मोग फिर हम लोग फड़े रहारे पर लड़कियों के साथ होती है और शेहर की सबसे हाइटेक प्रशासनिक संकुल में भी लड़कियां सुरक्षित नहीं है वो अपने आवेदन लेने और देने वहां पर नहीं पहुंच चकती क्योंकि वहां पर भी उन्हें वहां की कर्मचारियों द्वारा फप्तियां कसी ज प्रॉब्लम यह है कि एक तो मैं मुमेडी हूं और अपने घर से अकेले आना जाना करना इस बीच में कई बार क्या होता है कि लोग कमेंट्स करके निकल जाते हैं कभी कुछ कहते हैं पर पलट कि अगर उनको कुछ कहने की जरुरत नहीं बिटा आप नहीं बोल सकते हो और अ कि इसी हैं चलने दो कोई कुछ कहता नहीं है ट्रैफिक पर भी अगर कोई चल रहा है तो वहां पर भी नाटक होता है मैं मेरे घर के साइट से जा लड़के ने मुझे कमेंट करी तीसरी बार में मैं ने उसके घर पर जाकर शिकायत करी तो उल्टा मेरे घर पर लगने के लि उन्हें पर जाता है। लड़की यह लड़की के उपर लांचन लगा देते तो उनकी शादी से लेकर उसका पूरा लाइफ दिस्ट्रॉई हो जाती उस चीज के लेकर तो हमको इस चीज का विरोध करना चाहिए बिल्कुल चीक बात है लड़कीयों को ही कही ना कही आवाज उठाने की जरूरत है कि क्या बलते हैं जो क्या बटाए जी तेरे की कोई घटना आपके साथ उती है लड़कों को द्वाएं को ओलेज आते समय लड़की शेरशार करते देखिए एक साइकल से आते छोटे शोटे चोटे लड़कों की इतने हिम्मत होगे कि वह सामने आगे कटनार के चले जाते अ आपन कुछ बोलो तो हाई हलो करके वापस पीछे चले जाते कुछ है मतलब रिस्कॉंस ही नहीं और अगर आपन कुछ बोलना चाहो तो आज पास के भी लोग बस खड़े खड़े देखना आज कर तो क्या बोलते हैं रोड़ पर भी मतलब कि अपने तो सब ऐसा हो गए कि क्या हैं मनचलों की जितनी भी गंदी हरकतों का आपको सामना करना पड़ना है बहुत से पार हमने इसे हरकत हो चुकी है हमने प्रोपर उसको जवाब भी दिया है बट आभी भी वह चीज़े बन नहीं हुई है इस एरिया में का लेक्टर एरिया यहां मालोग उनने स्कूल जीड सिर्टेच zinc industry एक लड़की है उसके सीटी होती है बतार आटे आपकीbly तरफ हमादे अन्दर जयां पर लगातार हम पिछले कई देर से देख है हैं लड़कों लड़के रुक कर कॉलेज में जहांकर फिर आगे बढ़ रहें तो क्या किस तरह की घटना है आपको रूसमर्णा में देखने को में रोज इतनी घटना होगा सामना करना पड़ता है रोज घर से आए रोज वेन मेजिक में वेटों महां भी छेरचार होती रहती है वेन वाले कुछ भी कमेंट्स मारते कुछ भी बोलते फिर यहां से निकलो तो भी लड़कों निकलते कुछ भी बोलते वह चल जाते कुछ भी कमेंट्स बास करते हैं को रोज यहां से कुछ ना कुछ का सामना करना ही पड़ता है लड़कियों को तमाम तरह की बत्तमीजियों का सामना क कि किस तरहे से इसके उपर भी strict actions बनाये जाने चाहिए और मजनुकिरी के भी मामलों को बिल्कुल संग्यान मिलाना जा चाहिए पुलिस प्रशासन वारब इन मामलों में कापी, I mean, strict rules बना देने जाहिए, because हम लोग प्रॉपर इंदोर के रहने वाले हैं नहीं, बाहर के रहने वाले हैं, हम लोग जब यहां पर रहने के लिए आते हैं, और हमें कुछ ऐसी मुस्पतों का सामना करना पड़ता है, जिससे लगता है कि हमको पढ़ाई छोड़ देनी जिए, प्योंकि आए दिन कुछ नो कुछ होता ही रहता, जैसा होस्टल से बाहर निकलते टाइम, दस बाह सोचना पड़ते हैं, कि हमरे साथ आज क्या होने वाला है, दिन रही वेन और रिक्षे वालों के बाद तो यह आए दिन छेटर दिया गए, मेडम चल होगी, इसा इसा नहीं करना है चाहिए, काफी इस्ट्रिक रूल्स बना ले जाए, बस इस्टोप पर भी खड़े रहते तो कोई भी लड़का वाइक रोकर कुछ भी कमेंट करके निकल जाता है, कई ना कई जरूरत है माबाप को भी अपनी लड़कियों पर विश्वास करन में जो यह स्टॉप है, सुबह के टाइम, साथ-साथ बचे का हमारा कॉलेश का टाइम है, यदि कोई लड़की यहां पर आकर बेटती है, कोई रिक्षा वाला आता है, गंदी-गंदी हरकाते करता है, छेड़ खानी करता है, और अगर लड़की ना बोले, तो कुछ मतलब क लड़कार के साथ होता है, तो अधेर उम्र के वेक्टी होते है, यहां पर यहां पर यहकोई बहलता है, आप क्या चाहती हुआ, अगर प्रकार की लड़की के साथ होता है, तो अधिकतर फैमिली या सोसाइटी यही सोच रखते कि उसके लड़के के साथ हुआ है तो यह हमाई लड़के के साथ भी होगा, उसके लड़के साथ हुआ है, तो उसके कारण बाकी लड़कें पे जो रुपती बीचेब वो पढ़ नहीं सकती, उनको घर में केद हो कर दिया इसके लिए आवाज उठानी होगी और लड़कियों कोई एक जुट होना होगा इस समस्या से निजात पाने के लिए। हैं और किसी से कमजोर नहीं है, तो वो हमको परिशान इसी तरह करते रहेंगे। मचनुगिरी बंद करो! तो यहां पर यह सभी सासी और होसले बुलन थे इन सभी लड़कियों के लिए जिन्हों ने वो तमाम घटनाओं का जिकर हमारे साथ किया, जो इनके साथ इनकी रोज मरा की जिंदगी में घटत होती हैं। कईना कई सभी लड़कियों को मांसिक रूप से भी डिप्रेस कर देती हैं। और सुसाइटी में इनका घूमना फिरना और खुली आबो हवा में घूमना फिरना सब कुछ प्रतिबंदित कर दिया गा। तो ये थी वो तमाम ग्राउंड रिपोर्ट्स जो डिलाइव न्यूस की टीम ने ग्राउंड पर उतर कर की और वहां मौझूद कॉलेज परिसर में मौझूद उन तमाम लड़कियों से भी जाना कि किस तरह की समस्याओं से उन्हें दोचार होना परता है और क्या मानती है कि किस तरह से इसका समाधान होना चाहिए कही ना कई वो जो 80% लड़किया है उनमें भी डिलाइव न्यूस की इस मुहिम से कही ना कई एक उमीद की लहर जागी है और वो भी इस मुहिम से चुड़ने के लिए आतुर है और वो भी तमाम मंचलों के खिलाफ आवाज उठान पड़ेगा और सभी युफ्तियों से भी में एक बार कहूंगी कि किस तरह आप अपनी आवाज सभी दर्शकों तक पहुचाना चाहती है और क्या कहना चाहती है कि अब लड़कियों की होसले बुलंद हो गये हैं क्या एक संदेश देना चाहती है आप सभी क्या बोलना चाहेंगे आप सब एक ही आवाज में जी हाँ बिल्कुल स्टॉप मजनुगरी यह वह खास मैसेज है जो कि डी लाइव न्यूज लगातार अपने दर्शकों तक भी पहुंचा रहा है और उन मंचोलों तक भी पहुंचा रहा है जो लगातार इस तरह की घटना को ना केवल अंजाम देते हैं बलकि फप्तिया कस्तना लड़कियों के साथ छेड़ चाड़ करना शान का विशय समझते हैं अब इसे विडंबना समझना होगा और हमारे हिंदूस्तान देश में फिर दोबारा किसी दामीनी के लिए दिसंबर क्रांती के लिए आवाम को सड जागरुकता का अलग जलाने वाला हैं वो हर हफते हमारे स्टूडियों में लड़कियां हमारे साथ जुड़ती हैं और वो सभी लड़कियों को भी यहां पर वो कहती है कि आप भी डिलाइब निउस की मुहिम से जुड़ सकती हैं और तमाम जो आपके दिल में हैं वो यहां पर आकर अपनी आवाज दर्शुकों त साथ हम सब जब मिलकर कहेंगे स्टॉप मजनुगरी